नमस्कार, अभिनंदन और आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए लेक्चर पर। आज के इस लेक्चर में हम लोग polytechnic entrance exam 2018 मीन्स 2018 में जो एग्ज़ाम हुआ था polytechnic का, उसका जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो होगा वो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर कि polytechnic Entrance का ये सॉल्व्ड पेपर है 2018 का और इसको आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है, 2018 में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं उसको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं कि polytechnic polytechnic जो एंट्रेंस होता है उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स ये तीन पेपर जो है पूछा जाता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स। ठीक है, ये तीन जो है इसमें पूछा जाता है। ठीक है, तो फिजिक्स से 50 क्वेश्चंस, केमिस्ट्री से 50 क्वेश्चंस और मैथमेटिक्स से 50 क्वेश्चंस। ठीक है, ये जो है आपका ये जो क्वेश्चन पेपर है ये झारखंड polytechnic का है, लेकिन चाहे आप किसी भी स्टेट का polytechnic एग्जाम देने जा रहे हो, क्वेश्चन का पैटर्न जो है सभी का लगभग लगभग सेम है। इसीलिए अगर आप दूसरे स्टेट का भी क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है, आपका एक्सपीरियंस बनेगा। ठीक है, तो हम सभी स्टेट के जो भी बच्चे हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का तलाश में है तो वो इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, इसका भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। अदर स्टेट्स का भी जो क्वेश्चंस आएगा मेरे पास उसको भी हम लोग जो है सॉल्यूशन उसका भी करेंगे। ठीक है, तो हम लोग क्या बात कर रहे हैं कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स है ना, तो हम लोग क्या करेंगे 50 क्वेश्चंस को जो है ये दो पार्ट में डिवाइड करके काम करेंगे, है ना। पार्ट वन में 50% क्वेश्चन मतलब 25 क्वेश्चंस को डील करेंगे और पार्ट टू में जो है हम लोग 25 क्वेश्चंस को डील करेंगे। ठीक है, उसी तरह केमिस्ट्री के साथ भी करेंगे, उसी तरह मैथमेटिक्स के साथ भी करेंगे। ठीक है, तो हम लोग दो पार्ट में इसको बांटकर काम करेंगे। आप किसी भी स्टेट का polytechnic एग्जाम देने वाले हैं, आपके लिए ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके लिए जो है ये महत्वपूर्ण हो सकता है, इंपॉर्टेंट हो सकता है। ठीक है, तो चलिए आज का जो है हम लोग फिजिक्स वाला पार्ट जो है उसको शुरू करते हैं। फिजिक्स वाला पार्ट जो है वो 101 नंबर क्वेश्चन से शुरू होगा, तो हम लोग 101 क्वेश्चन पर चलते हैं। 101 नंबर का जो क्वेश्चन है उसको हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि 101 नंबर क्वेश्चन पर क्या पूछा गया है आखिर फिजिक्स से सवाल। सेक्शन थ्री का फिजिक्स पार्ट है, इसमें हम लोग सबसे पहला क्वेश्चन जो 101 नंबर का क्वेश्चन है इसको हम लोग देखते हैं। अगर तो पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, what is the colour of sky viewed from surface of the moon. Moon के सरफेस से अगर हमारे आकाश को देखा जाए तो आकाश का कलर जो है वो कैसा दिखेगा, ये पूछा जा रहा है।
तो हम लोग जानते हैं कि जो कलर दिखता है वो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के वजह से दिखता है, लाइट का रिफ्लेक्शन के वजह से दिखता है, लाइट का रिफ्लेक्शन के वजह से दिखता है, है ना, लाइट का रिफ्लेक्शन के वजह से दिखता है। तो चूंकि आकाश के ऊपर कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं है, वहां पर कोई भी पार्टिकल्स नहीं है, ना डस्ट पार्टिकल्स है, ना कोई एटमॉस्फेयर है, इसीलिए वहां पर रिफ्लेक्शन जो है वो होगा ही नहीं। तो वहां पर जहां पर कोई रिफ्लेक्शन नहीं होता है वहां पर हम लोग को रेड, व्हाइट, ब्लू या फिर ब्लैक, कौन सा कलर दिखेगा? वहां पर हम लोग को ब्लैक कलर दिखेगा। ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा यहाँ पर सही है। ठीक है, चलिए दूसरा वाला क्वेश्चन जो है देखिए 102 नंबर वाला क्वेश्चन क्या है, an object of 5 centimetre is in size, 5 centimetre का एक ऑब्जेक्ट है, is placed at a distance of 20 centimetre, 20 centimetre की दूरी पर उस ऑब्जेक्ट को रखा जा रहा है फ्रॉम अ कनकेव मिरर, एक कनकेव मिरर से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर उस ऑब्जेक्ट को रखा जा रहा है। तो यहां पर जो आप देख रहे हैं उस मिरर का फोकल लेंथ दिया हुआ है, focal length of that mirror is 15 centimetre. What is the nature of the image? Concave mirror के केस में फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर है और उस केस में हम 20 सेंटीमीटर में किसी ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं, ये कनकेव मिरर है हमारा, है ना, और मान लेते हैं ये हमारा अगर फोकस है तो हम लोग यहाँ पर इस ऑब्जेक्ट को रख रहे हैं, है ना, तो इमेज जो हमारा बनेगा वो कैसा बनेगा, वो इमेज जो है हमारा एनलार्ज्ड बनेगा, है ना। कैसा इमेज बनेगा? एनलार्ज्ड इमेज बनेगा और वो एक्सिस के नीचे बनेगा और जो है रियल इमेज बनेगा, यहाँ पर वर्चुअल इमेज नहीं बनेगा। इसीलिए हम लोग का जो ऑप्शन नंबर ए है, देखिए रियल, इन्वर्टेड एंड एनलार्ज्ड, ठीक है, इरेक्ट इमेज नहीं बन पाएगा, इरेक्ट इमेज नहीं बन पाएगा और जो है डिमिनिश्ड इमेज नहीं बनेगा, इसीलिए ये तीनों जो है ये ऑप्शन जो है वो एलिमिनेट हो जाता है, एक ही ऑप्शन बचता है, that is real, inverted and enlarged. हम लोग एग्जामिनेशन में जो है ऑप्शन एलिमिनेशन से भी बहुत सारे सवाल का जो है वो जवाब दे सकते हैं। ऑप्शन एलिमिनेशन ट्रिक, जिसमें हम क्या करेंगे कि गलत जो ऑप्शंस है, जो हो ही नहीं सकता है इस क्वेश्चंस का आंसर, उसको हम लोग अगर जो है क्या करें, उसको अगर हम हटा देने का काम करें या फिर उसको निकाल ले, ले अगर हम ऑप्शन एलिमिनेट कर दें तो हमारा जो सही आंसर है वो खुद ब खुद आ जाएगा। ठीक है, अभी देखिए तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है 103 वाला, a light of wavelength 750 nanometre. Wavelength कहने का मतलब है क्या, मान लेते हैं कि ये 750 नैनोमीटर है, है ना। दूसरा क्या है, glass slab of refractive index, refractive index दिया हुआ है, that is n, n is equals to 1.5।
है ना। अभी जो है the change in wavelength of light approximately, देखिए तो refractive index is equals to क्या होता है, wavelength of light in one medium, wavelength of light in another medium, है ना। तो यहाँ पर हम लोग को वेवलेंथ जो है वो अनदर मीडियम पर पूछा जा रहा है, तो हम लोग इसको किस तरह से कर सकते हैं, देखिए lambda two will be equals to lambda one upon N बोल सकते हैं, और लैम्डा वन का जो वैल्यू है यहाँ पर 750 नैनोमीटर है और अपॉन एन का जो वैल्यू है वो 1.5 है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसको हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो हमारा ऑप्शन जो है आंसर कितना आ जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा 250 नैनोमीटर, है ना, 250 नैनोमीटर हो जाएगा आंसर, ठीक है। अगर आप इसको कैलकुलेट करके देखेंगे तो आपको जो आंसर मिलेगा वो कितना मिलेगा, 250 मीटर, ठीक है। क्या करेंगे हम लोग जो है यहां से हम लोग 500 मिलेगा और 500 को हम लोग चेंज इन वेवलेंथ पूछ रहा है, यहाँ पर इसको डिवाइड करने के बाद हम लोग को 500 मिलेगा, है ना, 500 नैनोमीटर, और 750 नैनोमीटर जो है वो प्रीवियस वाला दिया हुआ है लैम्डा वन, और इसमें माइनस कर देंगे 500 तो हमको कितना मिल जाएगा, 250 मिल जाएगा, है कि नहीं, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग तीसरा क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए। चौथा क्वेश्चन देखते हैं। देखिए चौथा क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है वो है there are two lenses, one is convex of focal length 20 centimetre and another is concave of focal length 25 centimetre, ठीक है। पूछा जा रहा है यहाँ पर क्या कि एक कनकेव लेंस है और एक कन्वेक्स लेंस है, ठीक है, एक कन्वेक्स लेंस है और एक कनकेव लेंस है। अब इन दोनों का कॉम्बिनेशन मतलब रिजल्टेंट, जो कॉम्बिनेशन के बाद जो रिजल्टेंट फोकल लेंथ होगा वो कितना होगा वो पूछा जा रहा है, ठीक है। तो देखिए जब हम लोग कनकेव मिरर का फोकल लेंथ का बात करेंगे, कनकेव मिरर का फोकल लेंथ का बात करेंगे तो उसको हम लोग माइनस में लिखते हैं, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर लिखना पड़ेगा यहाँ, है ना, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। और कन्वेक्स मिरर का जो लिखेंगे हम लोग क्या लिखेंगे, प्लस में ट्वेंटी सेंटीमीटर। और रिजल्टेंट फोकस जो होता है, फोकल लेंथ जो होता है वो one by F will be equals to one by F one plus one by F two, ये होता है। ये एक्सप्रेशन से हम लोग निकाल पाएंगे, है कि नहीं, one by F one plus one by F two. तो यहाँ पर one by twenty plus one by minus of twenty five, है ना, इसको इस तरह से हम लोग सॉल्व करेंगे तो हम लोग का आंसर जो है वो मिल जाएगा, है कि नहीं। और आंसर कितना आएगा, कॉम्बिनेशन के बाद जो फोकल लेंथ बनेगा वो बनेगा हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। आप इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे जब इस इक्वेशन को तो आपको हंड्रेड सेंटीमीटर जो है वो आंसर में मिलेगा, ठीक है।
चलिए, according to Ohm's law, according to Ohm's law V is equals to I into R. Ohm's law से जो है हम लोग जानते हैं क्या कि V is equals to I into R होता है, ये ओम्स लॉ का एक्सप्रेशन है, ठीक है। ये ओम्स लॉ का क्या है, ये एक्सप्रेशन है ओम्स लॉ का, ठीक ना। अब हम लोगों को पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा ऐसा, मीन्स जो दिया गया ऑप्शन है V is directly proportional to R, I is directly proportional to R and V is directly inversely proportional to R, है ना, ये जी पूछा जा रहा है। तो V is equals to I into R जो है, I into जो R है, हम लोग इस एक्सप्रेशन को कहाँ से निकालते हैं कि the current flowing through any conductor is directly proportional to the applied potential difference, है कि नहीं। और ये आर जो है यहाँ पर कांस्टेंट आता है, है कि नहीं। तो यहाँ पर डी वाला जो ऑप्शन है यही हमारा सही होगा, ठीक है। डी वाला जो ऑप्शन होगा वो सही होगा। 105 नंबर वाला क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो डी नंबर होगा, है ना। फिजिक्स का पांचवा क्वेश्चन होगा ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे हम लोग बढ़ते हैं छठे क्वेश्चन की ओर। On which of the following factor resistance of the wire depends. Resistance का जो एक्सप्रेशन है अगर हम लोग देखना चाहें तो रेसिस्टेंस का जो एक्सप्रेशन है वो होता है R is equals to rho into L by A. Resistance का यदि एक्सप्रेशन हम लोग देखना चाहें तो क्या होता है, R is equal to rho into L by A. L क्या है यहाँ पर, length of the conductor, A क्या है area of the cross section, rho क्या है रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी है ना, किसी भी कंडक्टर का रेजिस्टिविटी है ना। तो रेजिस्टिविटी जो है वो डिपेंड करता है टेम्परेचर पर, लेंथ जो है जो है लेंथ पर डिपेंड करता है रेसिस्टेंस, और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पर भी डिपेंड करता है रेसिस्टेंस, ठीक है। यानी ये तीनों क्वांटिटी पर वो डिपेंड करेगा, है ना, तीनों फिजिकल पैरामीटर पर वो डिपेंड करेगा कौन, रेसिस्टेंस। इसीलिए इसका आंसर ऑल ऑफ दीज हो जाएगा, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो बताइए, किसी को कोई दिक्कत या कोई परेशानी है तो बताइए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 107 number question, device used to regulate the current in an electric circuit is. Electric circuit में डिवाइस में करंट को रेगुलेट करने के लिए हम लोग कौन सा इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं, कौन सा इंस्ट्रूमेंट का उपयोग करते हैं? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो रेहोस्टेट हो जाएगा। रेहोस्टेट को हम लोग वेरिएबल रेसिस्टेंस भी बोलते हैं और इसको जो है हम लोग यूज करते हैं किसी भी इलेक्ट्रिकल सर्किट में करंट को रेगुलेट करने के लिए, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है, across a metallic conductor of a non uniform cross section. कोई एक मेटालिक कंडक्टर है, कोई एक मेटालिक कंडक्टर है जिसका क्रॉस सेक्शन जो है वो फिक्स्ड नहीं है, ऐसा है मान लेते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर पतला है थोड़ा सा, यहाँ पर थोड़ा पतला है, यहाँ पर थोड़ा मोटा है, फिर यहाँ पर थोड़ा सा कम मोटा है, ठीक है। इस तरह का नॉन यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन है किसी एक तार का, मेटालिक कंडक्टर का, ठीक है। The quality which remain constant along the conductor is, कौन सा क्वालिटी जो है इस कंडक्टर में शुरू से लेकर अंत तक वो जो है कांस्टेंट रहेगा। तो हम लोग कह पाएंगे कि यहाँ पर जो है रेसिस्टेंस तो कांस्टेंट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि रेसिस्टेंस जो है अभी थोड़ी देर पहले देखे हम लोग area of cross section, area of cross section पर डिपेंड करता है, ठीक है। यहाँ पर भी देखे हम लोग एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पर डिपेंड करता है, ठीक है। अच्छा, इलेक्ट्रिक फील्ड और करंट डेंसिटी भी डिपेंड करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है जहाँ पर मोटा होगा वहाँ पर करंट डेंसिटी कम होगा, जहाँ पर पतला होगा वहाँ पर करंट डेंसिटी क्या होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। तो इसीलिए जो ए वाला ऑप्शन है हमारा करंट, ये इसका सही उत्तर होगा, सही ऑप्शन होगा। मतलब करंट जो है उस कंडक्टर में वो जो है कांस्टेंट होगा। क्या क्यों होगा? क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है किसी भी मेटालिक कंडक्टर में वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। इसीलिए जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पास करेगा उस कंडक्टर से होकर वो क्या होगा, वो कांस्टेंट होगा, इसीलिए उसका करंट जो है वो कांस्टेंट होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, है कि नहीं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, how many 400 ohm resistors are required to carry 5 ampere of current, है कि नहीं। तो अभी थोड़ी देर पहले हम लोग ओम्स लॉ देखें, ओम्स लॉ है ना, तो ओम्स लॉ से ही इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। क्या लिखेंगे, हम लोग को रेसिस्टेंस चाहिए, है ना, कितना रेसिस्टेंस जो है चाहिए होगा। 200 वोल्ट का लाइन है, उसमें 5 एम्पियर करंट जो है हमको पास करवाना है, ठीक है। तो R will be equals to क्या हो जाएगा, V by I, है ना। तो V कितना है, V है 200 और I कितना है 5, है ना। तो ये हो जाएगा 40 ओम, है ना। 40 ओम हमको रेसिस्टेंस चाहिए। यहाँ पर 400 ओम का एक रजिस्टर है, यानी हमको पैरेलल कनेक्शन करना होगा इस तरह से, है ना, इस तरह से पैरेलल कनेक्शन में रिजल्टेंट रेसिस्टेंस इस तरह से निकाला जाता है, है ना। तो इस तरह से हमको कितना रेसिस्टेंस को जोड़ना पड़ेगा, एन का वैल्यू क्या होगा कि हमारा जो रेसिस्टेंस है वो 40 ओम हो जाएगा, 40 ओम हो जाएगा, है ना। तो इस तरह से अगर हम लोग क्या करते हैं, इस तरह से अगर हम लोग 10 गो रेसिस्टेंस को जोड़ देते हैं, 10 गो रेसिस्टेंस को, तो ऊपर में जो है 10 हो जाएगा और नीचे में क्या हो जाएगा 400, मतलब 1 by R will be equals to क्या हो जाएगा 10 बाई 400 और R will be equals to क्या हो जाएगा 400 अपॉन 10, तो ये कट जाएगा, है ना। 10 चौक माने कितना हो जाएगा 400, ठीक है, तो इस तरह से ये जो है क्या हो जाएगा, कट जाएगा, है ना। तो 10 रेसिस्टेंस को अगर हम लोग क्या करेंगे, जो है जोड़ेंगे तो हमारा जो है ये काम बन जाएगा। देखिए 40 ओम रेसिस्टेंस आ गया, मतलब 40 ओम रेसिस्टेंस हमारा हो गया, है कि नहीं। तो 10 रेसिस्टेंस को अगर हम लोग जोड़ेंगे तो हमारा जो रेसिस्टेंस है वो यहाँ पर 40 ओम जो है वो बन जाएगा, ठीक है। यानी हमारा सही जो उत्तर होगा वो क्या हो जाएगा, option number D, that is 10 resistance. हमको 400 ओम का 10 रेसिस्टेंस चाहिए होगा, तब जाके हमको रिजल्टेंट रेसिस्टेंस जो है पैरेलल कनेक्शन करने के बाद कितना मिलेगा, 40 ओम का रेसिस्टेंस मिलेगा। यहाँ पर सॉल्व करके भी आपको हम दिखा दिए, है ना, कि किस तरह से जो है ये जो है 10 रेसिस्टेंस का हम लोगों को ज़रूरत पड़ेगा, है ना। अब इसको थोड़ा मिटा देते हैं ताकि हम लोग अगला क्वेश्चन को भी सॉल्व करने के लिए हम लोग को जगह चाहिए यहाँ पर। अभी देखिए 10वां क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, express which of the following setups can be used to verify Ohm's law. Ohm's law में हम लोग क्या क्या चीज़ को देखें, ओम्स लॉ में हम लोग देखें V is equals to I into R, मतलब यहाँ पर हमको रेसिस्टेंस चाहिए, यहाँ पर हमको करंट चाहिए, यहाँ पर हमको वोल्टेज चाहिए, है ना, दैट इज पोटेंशियल डिफरेंस, है कि नहीं। तो देखिए ऑप्शन नंबर एक में जो है हमको रेसिस्टेंस जो है ये रेसिस्टेंस रेहोस्टेट से हमको वेरिएबल रेसिस्टेंस मिल जाएगा, और वोल्ट मीटर जो है ठीक है वो पैरेलली कनेक्टेड है, एमीटर जो है सीरीज में कनेक्टेड है, तो ये हमारा आंसर हो सकता है। अगला ऑप्शन को भी हम लोग पहले क्रॉस चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर वेरिएबल रेसिस्टेंस कहीं पर नहीं है, बी, तो ये कट गया बी ऑप्शन। सी ऑप्शन में जो है हमारा वोल्ट मीटर ही लगा हुआ नहीं है, इसीलिए ये कट गया। डी ऑप्शन में जो है हमारा देखिए डी ऑप्शन में जो है हमारा वोल्ट मीटर जो है वो सीरीज में लगा हुआ है, जबकि ये पैरेलल में होता है, इसीलिए डी ऑप्शन भी कट गया। तो हमारा फाइनली जो है ए ऑप्शन से ही हमारा ओम्स लॉ जो है वो वेरीफाई हम लोग कर पाएंगे, ठीक है। ओम्स लॉ का जो वेरिफिकेशन है वो हम लोग ए वाला फिगर से ही कर पाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है 111वां क्वेश्चन, जो फिजिक्स का 11वां क्वेश्चन है, क्या बोला जा रहा है कि a wire of resistance 8 ohm is bent in the form of a closed circle. एक वायर को जो है वो क्लोज्ड सर्कल के फॉर्म में बदल दिया गया है, है ना। जिस तरह से फोटो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये बना हुआ है, क्लोज्ड सर्कल के फॉर्म में बदल दिया गया है। What is the effective resistance between point A and B? A और बी के बीच में जो इफेक्टिव रेसिस्टेंस है वो क्या हो जाएगा, ये पूछा जा रहा है, है ना। ये इफेक्टिव रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा ये यहाँ पर पूछा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम लोग अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहें तो R1 और R2 है ना, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से हम लोग जो है क्या कर पाएंगे, इसको हम लोग निकाल पाएंगे, है ना। L जो है माइनर अपॉन L मेजर, है ना, इस तरह से करके। एल माइनर कितना हो जाएगा हमारा, कितना हो जाएगा, एल माइनर कितना हो जाएगा, वन बाई थ्री हो जाएगा, सॉरी वन बाई फोर हो जाएगा ना, चार हिस्सा में हम एक हिस्सा ले रहे हैं, और ये कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर। तो इसको अगर हम लोग करेंगे, है ना, तो ये हमारा कितना बन जाएगा, ये रिजल्टेंट आ जाएगा मेरा वन बाई थ्री, है ना। और इस तरह से फिर अगर हम लोग जो है आगे क्या करेंगे, आर टू जो है, आर टू जो है हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर टू जो है हमारा हो जाएगा थ्री इंटू आर वन, है ना, क्या हो जाएगा one by three, R one, R one और आर टू का जो वैल्यू है वो वन बाई थ्री आया, है ना। तो आर टू क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके आर टू विल बी क्या हो जाएगा, R two is equals to three into R one हो जाएगा, है कि नहीं, थ्री इंटू आर वन हो जाएगा। अब देखिए आर वन और आर टू का जो वैल्यू है वो कितना दिया हुआ है, एट ओम दिया हुआ है, दोनों का जोड़ के, है ना। अब जो है आर वन और आर टू, आर वन तो यहाँ रहेगा, प्लस यहाँ पर थ्री आर टू हो जाएगा, आर वन आर आर टू के जगह थ्री आर वन, क्यों यहाँ से ले लिए हम लोग, ठीक है। अब जो है ये एट ओम आ जाएगा, है कि नहीं। अब इसको four R one will be equals to eight ohm हो जाएगा, है कि नहीं। Four R one is equals to क्या हो जाएगा, एट ओम हो जाएगा। और आर वन का अगर हम लोग वैल्यू यहाँ पर निकालना चाहें तो कितना हो जाएगा, टू ओम हो जाएगा। अगर हम लोग आर वन का वैल्यू यहाँ पर निकालना चाहेंगे तो कितना हो जाएगा, टू ओम हो जाएगा, है कि नहीं। और आर टू का इसी तरह अगर वैल्यू निकालना चाहेंगे तो R two will be equals to three into R one, मतलब आर टू का वैल्यू जो है वो थ्री इंटू टू हो जाएगा, दैट इज सिक्स ओम, है कि नहीं। अब सिक्स ओम हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, टू ओम। अब इन दोनों को अगर हम लोग जोड़कर निकाल दें, one by two plus one by six, इस तरह करके अगर जोड़ के हम लोग जोड़ेंगे तो हमारा result one by one by six plus one by two, इन दोनों को अगर जोड़ने का काम करेंगे हम लोग तो हमारा जो रिजल्टेंट आएगा वो रिजल्टेंट आएगा कितना, three by two ohm, that is option number B, है ना, that is option number B, three by two ohm, ठीक है, थ्री बाई टू ओम आ जाएगा हमारा आंसर, है ना। इसीलिए जो इफेक्टिव रेसिस्टेंस होगा ए और बी पॉइंट के बीच का वो कितना होगा, थ्री बाई टू ओम, है ना। तो अगले क्वेश्चन के लिए हम लोग थोड़ा जगह बना लेते हैं, ठीक है, ताकि अगला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर पाएँ। यहाँ पर स्पेस का थोड़ा सा कमी है, आप देख पा रहे होंगे। किसी को कोई दिक्कत, हम लोग कुछ नहीं किए हैं, बस उसका जो है रेसिस्टेंस को जो है उसको हम लोग आर वन और आर टू का जो है वो वैल्यू जो है वो निकालें, है ना। उसके बाद उसको क्या कर दिए हम लोग, जोड़ दिए, रिजल्टेंट रेसिस्टेंस निकाल दिए, ठीक है। तो रिजल्टेंट रेसिस्टेंस जब निकाले तो वो थ्री बाई टू ओम आ गया हमारा, है ना, थ्री बाई टू ओम आ गया।
ठीक है, चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा यहाँ पर है 112वां क्वेश्चन, उसको जो है हम लोग अब देखते हैं। 112वां क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि an electric heater is rated, an electric heater is rated at 1 kilowatt hour, है ना, 1 किलोवाट, 1 किलोवाट है ना, 1 किलोवाट मतलब कितना, ten to the power 3 watt, ठीक है। What is heat produced per hour, heat produced per hour कितना हो जाएगा ये हम लोगों को यहाँ पर बताना है। पर आवर जो है हीट प्रोड्यूस्ड कितना हो जाएगा वो हम लोगों को बताना है, ठीक है। तो इसका जवाब कौन देगा, तो heat produced will be equals to power into time, है ना। तो पावर हमारा ten to the power 3 watt है और टाइम हमारा कितना लग जा रहा है, एक घंटा। एक घंटा में अगर हम लोग टाइम का एसआई यूनिट का बात करें तो टाइम का एसआई यूनिट कितना हो जाएगा, टाइम का एसआई यूनिट के अनुसार एक घंटे में एसआई यूनिट क्या है, सेकंड है, तो सेकंड एक घंटे में कितना सेकंड हो जाएगा, तो एक घंटे में 3600 सेकंड होता है। 60 इंटू सिक्सटी करेंगे तो 3600 आएगा। तो ये ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा यहाँ पर ऑलरेडी मौजूद है, three thirty six hundred into ten to the power three joule, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो मौजूद है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। SI unit of resistivity is, resistivity का एसआई यूनिट, हम लोग रेजिस्टिविटी का एक्सप्रेशन देखिए यहाँ पर लिखे हुए हैं, है ना। तो रेजिस्टिविटी का एसआई यूनिट अगर हम लोग देखेंगे, रेजिस्टिविटी अगर हम लोग यहाँ से निकालना चाहें इस एक्सप्रेशन से, तो resistivity will be equals to हम लोग लिख पाएंगे, क्या लिख पाएंगे, R into A by L लिख पाएंगे, है कि नहीं। रेजिस्टिविटी इज इक्वल्स टू इस एक्सप्रेशन से, इस एक्सप्रेशन से। अब रेसिस्टेंस का एसआई यूनिट क्या है, तो ओम है, और एरिया का एसआई यूनिट क्या है, मीटर स्क्वायर है, और लेंथ का एसआई यूनिट क्या है, मीटर है। एक मीटर से एक मीटर कैंसिल आउट और रेसिस्टिविटी का एसआई यूनिट आ गया वो ओम मीटर आ गया। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो हमारा यहाँ पर सही है, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी? चलिए 13 क्वेश्चन हम लोग कर लिए, बढ़ते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन की ओर, है ना। फोर्टीन्थ क्वेश्चन जो फिजिक्स का फोर्टीन्थ क्वेश्चन है 114 नंबर पर। अभी देखिए, two heater A and B rated 200 watt and 220 volt and 40 watt at 220 volt respectively are connected in parallel to 220 volt. 220 volt के पैरेलल सप्लाई में दो हीटर को जोड़ा जा रहा है, एक का पावर जो है 200 वाट है, दूसरे का पावर 40 वाट है, और दोनों को जो है वो 220 वोल्ट का सप्लाई से जोड़ा जा रहा है। तो what is the current drawn By heater B. B जो हीटर है उससे क्या करंट ड्रॉ होगा वो पूछा जा रहा है यहाँ पर, है ना। वो पूछा जा रहा है कि जो हीटर टू है उससे क्या जो है, मतलब हीटर जो टू है उससे क्या जो है करंट ड्रॉ होगा, उसको हम लोगों को निकालना है, ठीक है। उसको हम लोगों को क्या करना है, निकालना है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि पहला हीटर के लिए अगर हम लोग बात करें तो पहला हीटर के लिए हम लोग बात कर पाएंगे ए वन, है ना। ए वन, ए वन हीटर के लिए अगर हम लोग बात करें तो उसके लिए अगर हो जाएगा क्या, पी ए मतलब पावर ऑफ फर्स्ट हीटर, है ना, ए वन मतलब पी ए, ठीक है, four A one P A, power of पहला हीटर क्या हो जाएगा, equals to, power is equals to होता है वी स्क्वायर अपॉन आर, है ना। तो यहाँ पर पहला ही तो V A square into means by R A है कि नहीं। तो पहला का कितना है, पहला का जो है पोटेंशियल डिफरेंस कितना लगाया जा रहा है, 220 वोल्ट, इसका स्क्वायर अपॉन रेसिस्टेंस पहला वाला का कितना है, पहला वाला का जो क्या है, कितना है, सॉरी, इस जो है इस रेसिस्टेंस हमको निकालना है, तो रेसिस्टेंस के लिए जो एक्सप्रेशन बनेगा वो V A square upon P A मतलब पावर हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर पावर कितना है, 200, ठीक है, ये आ गया ए के लिए, ठीक है। बी के लिए उसी तरह आ जाएगा कितना, बी के लिए सिमिलरली बी के लिए क्या हो जाएगा, बी के लिए क्या हो जाएगा, तो बी के लिए हो जाएगा, बी का जो पावर है वो 40 है, तो 220 का स्क्वायर अपॉन 40 ये हो जाएगा बी के लिए, है ना। तो अगर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे ये ए वाला के लिए, तो ये जो आएगा वो आएगा मेरा 242 ओम। और इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे बी वाला, बी वाला का जो रेसिस्टेंस आएगा वो आएगा 1210 ओम, ठीक है, 242 ओम और 1210 ओम, ठीक है। अब जो है तो बी वाले से कितना करंट जो है वो ड्रॉ होगा वो पूछा जा रहा है, है ना। तो बी वाले के लिए आई बी, आई बी मतलब करंट जो है बी वाले के लिए कितना हो जाएगा, I is will be equals to V by V by R, है ना। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना है 220 वोल्ट और अपॉन आर हम लोग निकाले हैं 1210। अभी इसको अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली 1.8 one eight two, one eight two, one eight two, approximately one eight two. तो देखिए ऑप्शन नंबर टू में जो है ये हमारा मौजूद है, है ना। इसको थोड़ा सा हम लोग साफ करते हैं स्क्रीन को, तब पता चलेगा, है ना। देखिए zero point, sorry, zero point one two eight, है ना, ये आंसर आएगा zero point one two eight, one eight two, zero point one eight two, ठीक है। ये ऑप्शन में जो है हमारा मौजूद है, ठीक है। आप डिवाइड करके देख सकते हैं, टू ट्वेंटी को डिवाइड कर दीजिए बारह सौ दस से, तो आपको पता चल जाएगा कि कितना आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से जो है हम लोग क्या किए कि सबसे पहले हम लोग हीटर वन का जो है रेसिस्टेंस निकाले, फिर उस हीटर बी का रेसिस्टेंस निकाले, और देन जो है हम लोग बी का रेसिस्टेंस जो आया उससे उसका करंट का जो वैल्यू है उसको क्या किया हम लोग निकालने का काम किए, है ना, उसको हम लोग निकालने का काम किए, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स पे भी डाल सकते हैं। इस कोर्स से रिलेटेड जो है एक WhatsApp ग्रुप भी चलता है, डिस्क्रिप्शन पे जो है उस ग्रुप का आपको लिंक, उस जो है WhatsApp नंबर, वो सारा कुछ आपको मिल जाएगा। तो वहाँ से भी आप जो है इसको मीन्स वहाँ पे भी जुड़ के आप जो है अपना डाउट वगैरह जो भी है वो पूछ सकते हैं, ठीक है, वो पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए अभी पंद्रहवां क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि पावर ऑफ द ग्लास, है ना, power of the lens suggested by a ophthalmologist, है ना, उससे जो है मीन्स जो आंख वगैरह का चेक करता है, ऑप्टोमोस ऑप्टिक जो है ऑप्टिक्स से रिलेटेड जो होते हैं, जो पावर वगैरह का जांच करते हैं, तो उस उन्होंने जो है सजेस्ट किया है क्या कि प्लस टू पॉइंट फाइव डायोप्टर, है ना। तो प्लस टू पॉइंट फाइव डायोप्टर जो है यहाँ पर जैसे ही पावर आ गया है हमारा, तो इससे पता चल रहा है कि ये कुछ नहीं एक कन्वेक्स लेंस होगा, ठीक है। ये कैसा होगा, एक कन्वेक्स लेंस होगा, ठीक है। तो कन्वेक्स लेंस तो हमारा कंफर्म हो गया, ये दोनों ऑप्शन जो है वो एलिमिनेट हो गया कनकेव वाला, ठीक है, ये कन्वेक्स लेंस है। अब जो है इसका रिजल्ट मतलब जो है फोकल लेंथ जो है हम लोगों को निकालना पड़ेगा। तो focal length is equals to क्या होता है, वन बाय पी, है ना, वन बाय पी होता है। Focal length is equals to one by P होता है। तो यहाँ पर जो है फोकल लेंथ अगर हम लोग निकालना चाहें तो किस तरह से निकाल पाएंगे, वन बाय पी। तो वन बाय पी मतलब क्या हो गया कि हमारा जो पावर दिया हुआ है और जो है हम लोग वन, तो जो है इसको हम लोग क्या करेंगे, ऊपर में वन इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड बैठा दिए और नीचे जो है हम लोग टू पॉइंट फाइव बैठा देंगे, है ना। तो इस तरह से इसको कैलकुलेट करने के बाद, उसको कैलकुलेट करने के बाद जो है कैलकुलेट करने के बाद यहाँ पर जो है आपको ये जो है ऑप्शन जो है आंसर मिलेगा और ये जो है सी वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पर सही होगा। ठीक है, ये सो सी वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पर सही होगा। ठीक है, दैट इज 40 सेंटीमीटर है ना, 40 सेंटीमीटर आ जाएगा। क्या पाव में उसका फोकल लेंथ, उस जो है लेंस का जो फोकल लेंथ है वो कैसा होगा, कन्वेक्स लेंस होगा और उसका फोकल लेंथ जो है वो 40 सेंटीमीटर होगा। ठीक है, चलिए अब हम लोग सिक्सटीन्थ क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सोलहवां क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन जो था वो ऑप्टिक्स से रिलेटेड था हम लोगों का, है ना, ऑप्टिक्स से रिलेटेड था। तो यहाँ पर पावर ऑफ लेंस वाला जो कम जो है कॉन्सेप्ट जो है उससे हम लोग इस क्वेश्चन को डील किए। अब अगला क्वेश्चन सिक्सटीन्थ वाला जो है देख पा रहे हैं क्या कि the amount of light entering the human eye, the amount of light entering the human eye, human eye में जो लाइट एंटर करता है उसको जो है कंट्रोल करने का काम कौन करता है, तो उसका काम जो है वो प्यूपिल करता है। ठीक है, प्यूपिल उसका काम करता है। ठीक है, अभी देखिए the eye defect in which far point shift nearer than infinity, of जो है एक डिफेक्ट है आई का जिसमें हम लोगों का जो दूर वाला, जो दूर वाला है चीज वो नज़दीक दिख, मीन्स नज़दीक शिफ्ट कर जाता है, है कि नहीं, इन्फिनिटी से वो नज़दीक शिफ्ट कर जाता है। तो इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, शॉर्ट साइटेडनेस। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, शॉर्ट साइटेडनेस। ठीक है, option number C, short sightedness इसको हम लोग बोलते हैं, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, 117th नंबर क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, शॉर्ट साइटेडनेस। उसके बाद अगला क्वेश्चन है 118th वाला, a person hold newspaper far from his eyes to read it, मतलब वो न्यूज़पेपर को दूर रखकर पढ़ना चाह रहे हैं या पढ़ रहे हैं, तो वो जो है उनका आई में किस तरह का डिफेक्ट है वो पूछा जा रहा है। तो इस तरह का डिफेक्ट को जो है हम लोग हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं, मतलब नज़दीक वाला वस्तु जो है वो क्लियर नहीं दिखता है, दूर करके उसको हम लोग देखने का काम करते हैं, तो उसको हम लोग हाइपरमेट्रोपिया के नाम से जानते हैं। उन्नीसवां नंबर जो क्वेश्चन है, in dispersion of white light through glass prism it is observe that violet colour bent more and red colour bent less. Violet colour जो है वो लेस बेंट होता है और जो रेड कलर होता है जो है वो रेड कलर जो होता है वो लेस बेंट होता है, वायलेट कलर जो है वो ज़्यादा बेंट होता है, है ना। तो क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि वेवलेंथ जो है उस रेड कलर का वो ज़्यादा है in comparison to wavelength of violet, है ना। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर जो सी हमारा होगा ये सही होगा, वेवलेंथ जो होगा उसका वो सही हो, मीन्स वेवलेंथ जो है रेड वाला का वो ज़्यादा होगा इन कंपैरिजन टू वायलेट। ठीक है, अगला question 120, that is twentieth question of physics, physics का बीसवां क्वेश्चन है। In In the circuit below the ammeter and the voltmeter reading is this. Reading जो है ये 6 एम्पियर एमीटर का रीडिंग है और वोल्ट मीटर का रीडिंग कितना है 12 वोल्ट। तो वैल्यू ऑफ रेसिस्टेंस, तो resistance will be equals to क्या हो जाएगा V अपॉन आई, है ना। तो V हमारा कितना है 12 वोल्ट और I कितना है 6 एम्पियर, है ना। तो हम लोग का कितना हो जाएगा 2 ओम जो है, 2 ओम जो है इसका हो जाएगा, है ना। ऑप्शन नंबर सी 2 ओम जो है इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। अभी चलिए एक सौ इक्कीसवां question, in a conductor 1500 coulomb of charge enters and 1500 coulomb of charge exit in 5 minute. पाँच मिनट, पाँच मिनट में 1500 कूलम चार्ज जो है वो एक कंडक्टर में घुसता है और फिर उससे निकलता है 1500 कूलम। मतलब हम लोग आई जो है, I इक्वल्स टू क्या होता है Q बाई टी, है ना। तो Q, Q का वैल्यू यहाँ पर 1500 कूलम दिया हुआ है और ये टाइम कितना है 5 मिनट, 5 मिनट मतलब कितना सेकंड, पाँच, तीन सौ सेकंड, है ना। तो 300 सेकंड, इसको जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा 5 एम्पियर आ जाएगा, है ना, 5 एम्पियर, ठीक है। तो 5 एम्पियर हमारा करंट हो जाएगा, है कि नहीं, 5 एम्पियर का जो करंट है वो हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन को हम लोग पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, two wire of same material having length and radii in ratio of three is to four and three is to two respectively. दो कंडक्टर हैं हमारे पास, दो वायर मटेरियल है हमारे पास, उसका जो लेंथ और रेडियस का जो है रेशियो दिया गया है, लेंथ और रेडियस का जो रेशियो है वो हम लोगों को दिया गया है, है ना, वो हम लोगों को दिया गया है। आगे पूछ रहा है are connected in parallel with a battery of six volt. Parallel connected किया गया है, कनेक्शन जो है पैरेलल किया गया है 6 वोल्ट बैटरी के साथ, है कि नहीं। तो उसका पूछा जा रहा है कि मतलब जो उसका रेशियो जो होगा, करंट का जो रेशियो होगा वो क्या होगा, ये पूछा जा रहा है, है ना। तो लेंथ का जो रेशियो दिया गया है, देखिए लेंथ का जो रेशियो दिया गया है, लेंथ का जो रेशियो दिया गया है, लेंथ का जो रेशियो दिया गया है वो दिया गया है थ्री इज टू फोर, है ना। लेंथ का जो रेशियो दिया गया है वो थ्री इज टू फोर दिया गया है और रेडियस का जो रेशियो दिया गया है वो दिया गया है थ्री इज टू टू, है कि नहीं। तो इस तरह से अगर हम लोग रेसिस्टेंस वाला एक्सप्रेशन पर इसको पुट करें, R one upon R two that is rho L by A into upon rho L by A, है ना। तो यहाँ पर एल वन, ये L two, A one, A two, है कि नहीं। इस तरह से अगर हम लोग पुट करें, है ना, तो ए वन क्या हो जाएगा, ए वन रो रो तो कट जाएगा, ये खत्म हो गया। एल वन जो है हमारा कितना हो जाएगा थ्री, है ना, और ए वन कितना हो जाएगा पाई आर, और जो है आर का स्क्वायर, तो पाई आर कितना दिया हुआ है थ्री, तो थ्री का स्क्वायर अपॉन जो एल टू है हमारा कितना है, फोर है, तो फोर अपॉन एरिया जो होगा वो कितना हो जाएगा, पाई आर का स्क्वायर, आर का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर है कि नहीं। तो इस तरह से अगर हम लोग करें थ्री अपॉन पाई, और ये क्या है, ये क्या है, ये है थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन इंटू ये पाई टू का स्क्वायर मतलब फोर अपॉन फोर है कि नहीं। तो ये इस तरह से कट जाएगा, फोर फोर, ये पाई पाई है ना, और ये वन और ये थ्री, तो वन इज टू थ्री इसका आंसर आ जाएगा, है ना। तो one is to three, L one L two का जो रेशियो होगा यहाँ पर थ्री इज टू वन जो है आ जाएगा। आगे आप लोग जो है कैलकुलेशन करेंगे R one by R two है ना, R one by R two का जो रेशियो होगा वो वन इज टू थ्री आएगा। उसके बाद जब आप पैरेलल कनेक्टेड करेंगे उसको, और वहाँ से जब आप क्या निकालेंगे, करंट निकालेंगे, है ना, पैरेलल कनेक्ट करने के बाद, है ना, पैरेलल कनेक्ट करने के बाद आप जब करंट का एक्सप्रेशन निकालेंगे तो वहाँ पर ये जो है रेसिप्रोकल हो जाएगा, और जो है ये करंट का जो रेशियो आ जाएगा वो आ जाएगा थ्री इज टू वन आ जाएगा, ठीक है, थ्री इज टू वन आ जाएगा। इतना आप करेंगे, ठीक है। हम रेशियो निकाल दिए किसका, रेसिस्टेंस का। अब रेसिस्टेंस का वैल्यू मिल गया है, अब वोल्टेज जो है आपको पता है यहाँ पर, है ना, वोल्टेज यहाँ पर आपको पता है, तो वोल्टेज और रेसिस्टेंस का यूज करके वन बाई थ्री जो है रेसिस्टेंस का रेशियो आया, तो उसका यूज करके आप लोग करंट का जब वैल्यू निकालेंगे तो current I one upon I two का जो वैल्यू आएगा वो आएगा थ्री अपॉन वन, ठीक है, that is option number B, ठीक है, that is option number B. एक सौ तेईस क्वेश्चन, एक सौ तेईसवां नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखिए, if refractive index of water with respect to air, water with respect to air, water with respect to air is four by three, तो यहां पर पूछा जा रहा है refractive index air with respect to water, मतलब इसी का जो है रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाई फोर, ठीक है, इसी का रेसिप्रोकल हो जाएगा थ्री बाई फोर। एक सौ चौबीसवां नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है वो देखते हैं, चलिए अभी देखिए एक सौ चौबीसवां नंबर क्वेश्चन क्या है कि a person requires a lens of power minus zero point five zero dioptre, where so where is his far point. Far point जो है उसका कहाँ पर है वो हम लोगों को निकालना है, है कि नहीं। तो पावर इज इक्वल्स टू क्या होता है, फोकल लेंथ जो है वो पावर का इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, है ना, one by one by focal length, focal length will be one by P, है ना। तो वन बाई पी जब होगा तो यहाँ पर अगर वन बाई पी पर हम लोग एक्सप्रेशन बैठाएंगे, क्या बैठाएंगे, एक्सप्रेशन, तो कितना हो जाएगा हंड्रेड और अपॉन जीरो पॉइंट फाइव है ना, हंड्रेड अपॉन जीरो पॉइंट फाइव, तो ये आ जाएगा हमारा, ये माइनस में है तो ये माइनस टू हंड्रेड आ जाएगा, टू हंड्रेड सेंटीमीटर आ जाएगा, है ना। ये हंड्रेड क्यों किए हम लोग मीटर से सेंटीमीटर में उसको चेंज कर लिए हैं, ठीक है। तो माइनस टू हंड्रेड सेंटीमीटर यानी टू मीटर, ठीक है, टू मीटर आ जाएगा, ठीक है। उसी तरह एक सौ पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन देखिए, near point of an eye suffering from a long sightedness. Long sightedness से जो है अगर कोई सफ़र है तो the distance of near point for the normal eye least distinct of distance vision जो है, डिस्टिंक्ट विजन जो है जिसको बोला जाता है, वो क्या बोला जाता है कि वो जो है वो 25 सेंटीमीटर होता है। तो इसका जो लिमिट होगा लॉन्ग साइटेडनेस का, आई सफरिंग का जो लिमिट होगा वो मोर देन 25 सेंटीमीटर होगा। मतलब जिसका इससे ज़्यादा हो गया है वो जो है इस बीमारी से ग्रसित हो जाएगा। और 125वां क्वेश्चन जो है इस सेशन का हम लोग का आज का लास्ट क्वेश्चन था। बाकी जो रिमेनिंग 25 क्वेश्चंस और है उसको हम लोग इसका पार्ट टू में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अभी के सेशन में हम लोग फिजिक्स का जो है 25 क्वेश्चंस करने का काम किए। 25 क्वेश्चंस के बाद जो अगला 25 क्वेश्चन है उसको हम लोग पार्ट टू में करने का काम करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं फिर आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।